बोले श्री Prannath प्यारे की जय। चर्चा प्रारंभ होत है, सुनो साथ चित दे। भजो राज श्यामा श्री Prannath, सखी जीवन हमारो होए। श्री महामति कहे ए साथ जी, भया चर्चा का बखत। अब तुम सुनियो चित दे, लाल आगे आए बैठे इन तखत। लाल आगे आए बैठे इन तखत। श्री महामति कहे ए साथ जी, ए मेहर है हक। जैसी ईमान जिनका होत तिन माफक, होत तिन माफक। दोनों स्वरूपों का मिलाप। श्री देवचंद्र जी के अमल में साथ को सुख हुआ अंग।
सभी संतों साथ को Pranam Ji. आज बीतक के नौवें दिन पे हम सब लोग यहाँ पे उपस्थित हैं। जिस प्रकार से हम ये सोचते रहते हैं कि संसार में हम किस प्रकार से आए, यहाँ पे हम देखें कि जब माँ के गर्भ से हम निकलते हैं तो हम इस संसार को अपनी आंखों से देखने के प्रयास करते हैं। जब संसार के इस ब्रह्मांड में आने के बाद हम पहली बार अपनी माँ के साथ जुड़ते हैं और हमारे हृदय का स्पंदन शुरू होता है। धीरे-धीरे हम अपने पिता को जानते हैं, अपने लौकिक परिवार को जानते हैं और जब तक मृत्यु नहीं हो जाती है तब तक अपने ही परिवार में बंधे रहते हैं। कोई कोई ही आत्मा होंगी, कोई कोई ही ऐसे धर्मात्मा होंगे जो अपने आत्मा की ओर जाते हुए, अपने आप को पहचानते हुए उस अलौकिक परिवार की खोज करेंगे। संसारिक जो परिवार है, हो सकता है वो आप और हमको छोड़ सकते हैं, हो सकता है वो इस संसार तक के लिए सीमित हो, लेकिन वो आत्मिक परिवार ही है जो हमें इस लोक में भी मिलेंगे और उस परलोक में भी मिलेंगे। इसीलिए यदि हमें साथ चाहिए तो किसका? उसी आत्मिक परिवार का। जिस प्रकार से धनी श्री देवचंद्र जी अपने आत्मिक परिवार के लिए यहाँ पे सर्व कुछ करने के लिए चाहत रखते हैं, धामधनी यहाँ पे स्वयं अब धनी श्री देवचंद्र जी के हृदय के अंदर बैठ चुके। वो अब तारतम को इस प्रकार से बताया जाता है। तारतम क्या है? तारतम वो तत्व है, तत्व ज्ञान है जो हृदय के धनी हृदय के अंदर बैठने के बाद वो उजागर होता है। तो इस प्रकार से जब स्वयं देवचंद्र जी के अंदर अब हृदय में जब श्यामा जी के अंदर राज जी बैठते हैं, तब जाकर उनके अंदर तारतम का ज्ञान उत्पन्न होता है। स्वयं धामधनी अब यहाँ पे आज्ञा देते हैं, बुलाओ लाओ मेरी रूह अल्लाह जो है मेरी आशिक। वो धामधनी है जो अब अपने प्यार के वास्ते जिसने रब्त किया था उसको बुलाने के लिए आग्रह करते हैं और ये भी कहते हैं कि मैं तुम्हारे हृदय पे आकर बैठ रहा हूँ, मैं ही कार्य करूँगा और तुम्हें ढूंढने की कोई ज़रूरत नहीं है, परंतु मेरी आज्ञा यही है कि तुम्हें अब अपने ब्रह्म सृष्टियों के अपने अलौकिक परिवार को ढूंढना है, ना कि अपने जो लौकिक परिवार है उसको साथ देते हुए आगे बढ़ना है। हम इस संसार में आए, हम इस संसार से जाएंगे, ये सत्य है। सत्य हमें इतना ही पता है कि हम आने के बाद हमारा ये जो शरीर है वो मृत्यु निश्चित है। तो ये सत्य हमने जानने के बाद क्या हमने उस पुरुषार्थ किया है या नहीं कि हम उस अलौकिक परिवार को प्राप्त कर सकें। तारतम ज्ञान के बदौलत हमें ये पता चलता है कि हम उस परमधाम की सखियां हैं और जो ब्रह्म सृष्टियों से, श्यामा जी से तथा राज जी से जुड़े हुए हैं। हमें ये पता चलता है कि इस मायावी जगत में हम आए हैं और हमें सिर्फ एक क्षण के लिए ही हम यहाँ पे स्वप्न देख रहे हैं और थोड़े दिन के बाद इस स्वप्न में ही जो राजमहल दिखाई देता है, जो परिवार दिखाई देता है और जो भ्रमक संसार दिखाई देता है, उसको भी हमें त्याग कर जाना ही। परंतु फिर भी एक माया और मोह है जिसके कारण हम बंधे हुए हैं, जिसके कारण हम इस संसार में अटके हुए हैं। लेकिन अब धामधनी उस रूह को बुलाना चाहते हैं, उस परमधाम की आत्मा को बुलाना चाहते हैं। तब जाकर गांगजी भाई के घर में वो पधराते हैं, वहाँ पे चर्चा प्रारंभ होती है। चर्चा के साथ साथ वहाँ पे अलौकिक लीला भी होती है। बुलाने के लिए तो वो सुंदर साथ को अपने घर की ओर चाहते हैं, वहाँ पे अब सुंदर साथ को किस प्रकार से हम अपने हृदय पे बिठाते हैं, अपने सिर के ऊपर बिठाते हुए अपने आप को नीचे गिराकर, लेकिन अपने सुंदर साथ को हम स्वयं किस प्रकार से ऊपर उठाते हैं, यहाँ देवचंद्र जी पूर्णतया से उदाहरण देते हैं। अपने सुंदर साथ को सर्वोच्च शिखर पर रखना चाहिए, अपने सुंदर साथ को अपने साथ पे रखना चाहिए, और जो सुंदर साथ है उसको भी अपने दायित्वों का निर्वाह करना चाहिए। सुंदर साथ उसी को कहते हैं जो हृदय के अंदर निर्मल हो, जो हृदय से सच्चा सोचता हो और जो बाहर भी वैसे ही दिखाता हो। आज हमारे समाज में सुंदर साथ के नाम पे सिर्फ नाम रह गया है। हो सकता है मैं ये नहीं कहता कि हर कोई ऐसा है, लेकिन जितने भी हमें दिखाई देते हैं ऐसा लगता है कि बाहरी रूप से वो सुंदर साथ हैं, लेकिन आंतरिक रूप से वो इस जीव भाव को छोड़ नहीं पाए, वो इस आत्मिक भाव को ले नहीं पाए। इसी कारण तो ये एक कहावत आती है, बगल पे चाकू है और मुंह पे क्या है, राम राम हम कहते हैं, लेकिन वो चीज़ें आज समाज में आज प्रचलित में है। तो इस कारण से सुंदर साथ होने का जो लक्षण है, यहाँ पे अब किस प्रकार से चर्चा सुनाई जाती है, किस प्रकार सुंदर साथ अपने आप को सर्वस्व त्यागते हैं और किस प्रकार वो राज्य के लिए समर्पित होते हैं, यहाँ आगे जाकर हम सुनते हैं। तो इस प्रकार से अब गांगजी भाई के घर में लीला चल रही है, अब क्या आगे होता है वो बताएंगे।
अजबाई भतीजे मेघबाई की रहे गांगजी के घर में।
गांगजी भाई के घर में अनेकों चर्चाएं हो रही हैं। गांगजी भाई के परिवार में जो बेटा श्याम जी था, उसका जो वधू है उसका नाम है अजूबाई। अब वो अजूबाई का जो संबंध है वो मिहिर राज जी के घर पे है। हरिवंश ठाकुर के जो पत्नी है उनके साथ उनके रा-, एक रिश्ता है, जिसके कारण वो उनके घर में जाती है और वहाँ जो भी लीला हो रही है वो बता देती है, जिसके कारण से अब हरिवंश जी तो वहाँ पे नहीं है। हरिवंश जी किसी काम कारणवश वहाँ से दूसरे गांव या दूसरे देश पे चले जाते हैं, जिसके कारण वहाँ मिहिराज जी के घर पे चार भाई रहते हैं, श्यामल जी, उद्धव ठाकुर, गोवर्धन और मिहिराज। तो इस प्रकार से जब वहाँ पे बातें होती हैं तो वहाँ अब उनके जो भाई जी है वो अपने भाई को गोवर्धन जी को कहती हैं कि सच में ये अजबाई सत्य भी कह रही है या नहीं, क्योंकि आज झूठ कहने वाले बहुत सारे लोग हैं और झूठे लोग के विषय में हम जो भी वचन वो कहते हैं वो सत्य नहीं मानते। तो इस कारण से वहाँ पे शक है कि सच में इसने जो कहा है वो सत्य है भी या नहीं। तो उसका परीक्षण लेने के लिए अब गोवर्धन जी को भेजने की वहाँ पे कहावत कही जाती है। तो इस कारण से गोवर्धन जी भी किसी कारणवश ना जाने के कारण अपने पत्नी को वहाँ भेजते हैं। और जब पत्नी वहाँ पे जाती है और लौट के आती है तो वो यही कहती है कि वहाँ देवचंद्र जी स्वयं आड़ी की लीला कर रहे हैं और वो साक्षात कुछ दर्शन दे के हमें अनुभूति कराते हैं। तब जाकर गोवर्धन जी भी वहाँ पे जाकर अब धामधनी से जुड़ते हैं। उनके अंदर स्वयं परम धाम की आत्मा है। अब वो प्यासे तो पहले से ही थे, लेकिन कारण कारजवश इस संसार के जो माया है यहाँ फंसे रहने के कारण, संसार के बंधन में फंसे रहने के कारण वो आत्मिक सुख और आत्मिक आहार नहीं पा रहे थे। तो इस कारण से आज प्रथम बार वो 1647 में अपने धामधनी के पास पहुंचते हैं, उनके चरण कमल को छूते हैं तथा तारतम ज्ञान को ग्रहण करते हैं। अब जाकर वहाँ पे आगे बढ़ते हुए किस प्रकार दोनों स्वरूप का मिलाप होता है यहाँ पे बताएंगे।
चुगल खाई कोतवाल सो एक कायस्थ के घर।
तो यहाँ पे दोनों स्वरूप के मिलाप होने से पहले एक चमत्कारी लीला जो आड़ी का लीला कहा जाता है वो दिखाया जाता है। एक समाज है जहाँ पे लड़के और लड़कियाँ चर्चा सुनते हैं, वो एक साथ रहते हैं, रात रात भर चर्चा होती है। वो समय है 300-400 साल पहले, जब मानव के जो बुद्धि है वो संकुचित भावना से ग्रसित था। आज भी यदि कोई लड़का और लड़की साथ में बैठे और भले ही वो धर्म की चर्चा करें, उनका उम्र एक जैसा हो, तो लोग क्या सोचेंगे? लोग यही सोचेंगे कि वो लड़का और लड़की कुछ गलत कार्य ही कर रहे हैं। तो इस प्रकार के भाव आज तक इस दुनिया पे है। तो वो तो 300-400 साल पहले की बात थी जहाँ पे जाति भेद और अनेकों भेद की बातें किया जाता था। तो उस समय पे वहाँ पे एक ही कमरे के अंदर महिला और पुरुष चर्चा सुनते थे। तो वहाँ के लोग जो थे अब कोतवाल के पास जाते हैं और कोतवाल को कुछ चुगली लगाते हैं कि उस घर पे ऐसा अनर्थ कार्य होता है। तो इस कारण से दो कोतवाल को वहाँ पे भेजा जाता है, अर्थात आजकल के भाषा में जो पुलिस है उनको भेजा जाता है। और जो पुलिस आते हैं तो वहाँ पे किस प्रकार के लीला होता है?
एक फिरा कुएँ पर चार पहर रात।
तो एक जो सिपाही है आगे बढ़ता है तो वो एक जो इनार कहा जाता है, जो कुआं कहा जाता है, उसके इर्द गिर्द अब वो क्या करता है, रात भर घूमता रहता है। उसको लगता है कि मैं देवचंद्र जी के घर की ओर जा रहा हूँ। वो देखता है कि एक दीपक जला हुआ है और जो चुगलखोर ने रास्ता बताया था उसी की ओर वो चलता है, लेकिन वहाँ पहुँच नहीं पाता। और दूसरा जो सिपाही है वो आगे चलते हुए लगभग चार कोस आगे पहुँच जाता है, जहाँ पे अड़तीस किलोमीटर का यहाँ पे बताया गया है। तो वो रात भर चलते हुए इतने दूर तक पहुँचता है और जब सुबह उठते हैं वो दोनों तब जग जाते हैं और कहते हैं कि वो कहाँ पे है। उनको ये तक पता नहीं कि उनको ये तक होश नहीं कि वो क्या कर रहे हैं। तो इस प्रकार के जो आड़िका लीला हुआ, जिस प्रकार से जो चुगलखोर था उनको किस प्रकार से दंड मिला, तो इस प्रकार धनी श्री देवचंद्र जी छोटे-छोटे आड़िका लीला करते रहते थे। वो अपने सुंदर साथ को बचाने हेतु, वो अपने सुंदर साथ को जागृत करने हेतु जितना भी वो सामर्थ्य था, जितना भी उनको पुरुषार्थ करना था वो करते थे, जिसके कारण सुंदर साथ भी धनी श्री देवचंद्र जी से लगाव रखते थे। आगे बढ़ते हुए अब सुंदर साथ की जागनी आगे बढ़ती है और आगे क्या होता है,
संबत सोलह सौ पचहत्तरा भादो वदी चौदस नाम।
तो यहाँ पे जो जन्म मिति है वो स्वयं मिहिरराज जी के विषय में है। मिहिरराज जी कौन है? इंद्रावती सखी है। इंद्रावती सखी को हम कौन कहते हैं? स्वयं ब्रह्म आत्मा है जो परमधाम से आए हुए मुख्य ब्रह्म सृष्टि के रूप में जानी जाती है। शास्त्र कहती है सुंदरी चंद्रिया नामाभ्याम, जो सुंदरी है और चंद्र के विषय में हम यहाँ पे जानते हैं चंद्र सूर्य हो, जिस प्रकार से शास्त्र कह रहे हैं कि उस समय की बात है जो सूर्यवंशी और चंद्रवंशी के राजा में राज्य के समय पे जिसने राज्य किया था वो सुंदरी, और वो इस समय पे इस कलयुग में किस प्रकार से आएंगे, माया अंधकार विनाशाय प्रतिबुद्धे भविष्यत कलयुगे। तो इस माया अंधकार में जब सब लोग माया के अंदर दलदल में फंसे होंगे, उस समय के बाद है उस भविष्य में वो स्वयं आएंगे और उस कलयुग रूपी राक्षस को मारेंगे।
कलयुग रूपी राक्षस होता तो कुछ है नहीं, ना उसके हाथ होते हैं ना सिंह होते हैं, लेकिन जो हृदय के अंदर बैठा हुआ जो राक्षस है, जो परमात्मा की ओर जाने नहीं देता, वही राक्षस को वो क्या करेंगे, अपने जो ज्ञान है तारतम्य के बल से वो मारने का प्रयास करेंगे और आपके हृदय को वो शुद्ध करेंगे। तो इस प्रकार से धर्मशास्त्र यही कह रही है कि वो इंद्रावती सखी आएंगे और वो इंद्रावती सखी अब इस समय पे जन्म ले रही है। शरीर कभी भी आत्मा ग्रहण नहीं करते। जब जन्म हो रहा है तब उसके अंदर जीव है, लेकिन जब शरीर माँ के गर्भ से बाहर निकलता है तब जाकर स्वयं परमधाम की आत्माएं उनसे जुड़ती हैं। जैसे रास में जिस प्रकार से ब्रज में परमधाम से ब्रह्म आत्माएं उस परमधाम से इस धरती पे आए और स्वयं वहाँ के जो ब्रज की गोपियाँ थी वो कितने उम्र की थी, वो स्वयं वहाँ पे जन्म नहीं ली थी, उनका शरीर पहले से बड़ा था और उनके शरीर के अंदर वो जो जन्म पहले से ले चुके हैं उनके अंदर आत्मा प्रविष्ट होता है। उसी प्रकार से जब रास में जाके वहाँ पे अक्षर ब्रह्म के जो नूर तत्व है उसके द्वारा शरीर की रचना होती है और उस शरीर के रचना के अंदर स्वयं आत्मा प्रविष्ट होती है, अर्थात ब्रह्म आत्माएं तथा कुमारी का सखी प्रविष्ट होकर वहाँ पे लीला करते हैं। उसी प्रकार आज इस मानव तन पे जो इस पृथ्वी पर है, आज मिहिरराज जी का जो तन है, तन मिहिरराज जी का है, तो वो तन बाहर निकलने के बाद जो यहाँ पे मिति बताया गया है 1675 का समय है, भादो 14 रविवार के दिन सुबह के 9 बजे उनका जन्म होता है। तब जाकर इंद्रावती सखी उस शरीर के अंदर प्रविष्ट होती है। उनका नाम है मिहिर राज। आज समाज में मिहिर राज जी को मेहर राज कह के पुकारा जाता है। मेहर का अर्थ होता है बादल, और हम शास्त्रों पे पहचानते हैं कि उनका नाम किस प्रकार से आएगा। उनका नाम सूर्य के लक्षण के जैसा आएगा, अर्थात मिहिर का अर्थ है सूर्य। तो इस प्रकार से हमने ये जाना कि मिहिर राज का अर्थ ही होता है कि सूर्य के जैसा प्रकाश वाला व्यक्ति, तो मिहिर राज का सार्थक अर्थ यहाँ पे लगता है। तो इसीलिए हमें भी उनको मिहिर राज कहकर ही पुकारना चाहिए। तब इस प्रकार मिहिर राज जी का जब जन्म होता है तब वहाँ पे वो आगे बढ़ते हुए अपने गोवर्धन भाई जी के साथ लगाव रखते हैं। गोवर्धन भाई जी स्वयं तो परमधाम की आत्मा है ही, तो दोनों आत्माएं जब साथ में ही हैं तो उनका लगाव होना स्वाभाविक है। अब गोवर्धन जी स्वयं धनी श्री देवचंद्र जी के पास गए, उनके पास तारतम ज्ञान लिया। अब जो बारह साल का लड़का है मिहिरराज, वो किस प्रकार से सोच रहा है, वो किस प्रकार से देख रहा है कि मेरे जो भाई है वो स्वयं धामधनी के पास जाते हैं और वो खुश होकर आते हैं। मैंने देखा मेरे जो श्याम भाई हैं वो काम इतना मेहनत करते हैं, लेकिन कभी भी उनके चेहरे पे वो खुशी नहीं है, वो चेहरे पर वो आनंद नहीं है, वो बच्चे के दिल पे वो लगता है। तो अब जाकर आगे क्या होता है,
तब कहिया गोवर्धन को मोहे ले जाओ तुम।
तब जाकर मिहिरराज जी अब बारह साल के हो चुके हैं। यहाँ पे कहा जा रहा है बारह साल दो महीने और दस दिन के समय पे वो धनश्री देवचंद्र जी और स्वयं मिहिरराज जी वहाँ पे मिलते हैं। लेकिन उस मिलन से पहले कुछ कष्ट उठाना पड़ता है, कुछ बताना पड़ता है कि गोवर्धन जी मेरे भाई हैं, परंतु फिर भी वो ले जाने के लिए तैयार नहीं है। आज हमें किस प्रकार से धाम धनी के चरण कमल मिला हुआ है, किस प्रकार से हमें बुला बुला कर संस्था पे बुलाया जाता है, किस प्रकार से आग्रह कर कर चर्चा सुनने, सुनने के लिए और सुनाने के लिए बुलाया जाता है। वहाँ पे एक छोटा सा लड़का है जो बारह साल का है और वो स्वयं कह रहे हैं, ना कि गोवर्धन भाई ना ही उनके माता पिता, वो कहते हैं कि हे गोवर्धन भाई, मुझे मिहिरराज जी, मैं मिहिरराज को किसके पास ले जाओ, स्वयं धनी के पास ले जाओ और मुझे तारतम ज्ञान दे दो। लेकिन आज हम अपने जीवन को जिस प्रकार से कहाँ पे समर्पित कर रहे हैं, जिस प्रकार से धनी श्री देवचंद्र जी थे जिसका तन देवचंद्र जी था, ग्यारह वर्ष के उम्र पे उन्होंने कहा कि मैं कौन हूँ, मुझे जाना कहाँ पे है, और वो उस पथ पर चल दिए। आज मिहिरराज जी हैं, बारह साल के हैं और वो अध्यात्म मार्ग, मार्ग पर चलने के लिए तैयार हैं। लेकिन हमारा जो उम्र है वो बढ़ता ही जा रहा है, हमारा उम्र है जो ढलता ही जा रहा है, फिर भी हम उन धनी को पहचानने के लिए तैयार नहीं, उनके ग्रंथ को पढ़ने के लिए तैयार नहीं और उनके स्वरूप को हृदय पे धारण करने के लिए हम तैयार नहीं है। तो वो मिहिरराज जी आप और हम सबको सिखापन दे रहे हैं कि किस प्रकार से छोटे होते हुए भी हमें किस प्रकार धनी के चरण को पकड़ना चाहिए।
तो इसीलिए मिहिरराज जी गोवर्धन जी को यही कहते हैं कि भाई मुझे ले चलो। लेकिन गोवर्धन जी मना करते हैं कि जब तक मैं अपने गुरु की आज्ञा को नहीं पता लगा लूँगा तब तक मैं तुम्हें नहीं ले जाऊँ। तब जाकर गोवर्धन जी स्वयं धनी के पास जाते हैं और वहाँ पे जाने के बाद देवचंद्र जी से पूछ लेते हैं कि क्या मैं अपने भाई को ला सकता हूँ। तब वो कुछ बताते हैं।
ध्रुव को चरण भगवान के भए पाँच बरस सो प्राप्त।
ध्रुव की बात कहकर वो गोवर्धन जी को ये बताते हैं कि मिहिरराज जी को ले चलो। मिहिरराज जी को ले चलने के लिए ध्रुव का बात क्यों कहा गया? ध्रुव कौन है? ध्रुव की जो उदाहरण है क्यों कहा जा रहा है? एक छोटा सा लड़का है पाँच साल का जो ध्रुव, और वो कौन है? स्वयं एक राजा का पुत्र है। राजा की दो पत्नी है, जिसमें एक की नाम और दूसरे के नाम जो सुमिता है उनके द्वारा जो उत्पन्न हुआ है वो उनका नाम ध्रुव है। एक पत्नी को वो बहुत प्यार करती हैं और सुमिता को वो देखते तक नहीं, उनको कोई परवाह नहीं कि वो क्या कर रही है। तब जाकर सुमिता अपने घर से निकल जाती है। अब ध्रुव अपने पिता के प्यार के लिए तड़पता है। तब वो ये देखता है कि अपने पिता के पास कि दूसरे जो पत्नी है उसके पुत्र राजा के गोद पर खेल रहा है। तब वो भी चाहता है कि मैं अपने पिता के गोद पर खेलूं, लेकिन उनकी जो सौतन माँ है वो ये नहीं चाहती और उनको धक्का देकर निकाल देती। अपनी माँ के पास आकर वो पूछते हैं कि माँ मेरे पिता के पास मैं क्यों नहीं जा सकता? तब स्वयं सुमिता अपनी माता जी वो कहती हैं कि हे पुत्र, वो जो पिता है वो तो लौकिक है, लेकिन जो अलौकिक पिता है, जो विष्णु है, जो तुझे जन्म दिया है, तो उसका भक्ति कर। और जब उस पिता का तुझे भक्ति कर लेगा और जब दर्शन मिल जाएगा तब उनके गोद पर तू खेल लेना। तब जाकर वो ध्रुव पाँच साल में ही तप के द्वारा आगे बढ़ता है और अपने आराध्य को पा लेता है। यहाँ पे यही बताने की कोशिश हो रहा है कि चाहे वो पाँच साल का बालक ही क्यों ना हो और चाहे वो उससे भी ऊंचा उम्र का क्यों ना हो, लेकिन जिसके पास तड़प है वो उस आराध्य को पा लेगा। तो इस प्रकार से जब उनको समझाया जाता है तो गोवर्धन जी अब जाते हैं और अपने भाई को अब साथ में लाते हैं। और आगे क्या होता है?
बाह्र वर्ष महिना द्वय ताउ पर भए दस दिन।
बारह महीने, बारह बरस, दस महीने, दो महीने और दस दिन, जो इस प्रकार से जो शरीर का जो आयु है, अब यहाँ पे यही दर्शाया जा रहा है कि कितने कम उम्र के समय पे उन्होंने अब वहाँ पे आए। स्वयं धाम धनी अब उनके सिर पर हाथ रखते हैं, उसी समय पे अब वो तारतम ज्ञान ग्रहण कर लेते हैं। यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि जो धनी ने दर्शन दिया था, जो धनी अब वो क्या कह रहे हैं, तारतम बात कही बतन की। जो तारतम है अब उस बतन की बात है, वो स्वयं देवचंद्र जी, धनी श्री देवचंद्र जी हैं जो अब उस मिहिरराज जी के अंदर तारतम ज्ञान को भर रहे हैं। अब उस तारतम ज्ञान को भरते हुए अब उनके अंदर की जो बातें हैं कि स्वयं किस प्रकार से अब पांचवें दिन के दिन में उनके तन से लीला होने वाला है, किस प्रकार से आपको साकुंडल और साकुमार की आत्मा को जागृत करना है, जो इस समय में परम धाम की वहाँ उस स्थान पे हंस रही है। कहने का तात्पर्य ये नहीं कि इस दुनिया पे उन आत्माएं हंस रही है, कहने का तात्पर्य इतना है कि जो शरीर इस दुनिया पे सुख भोगती है उसका हृदय के अंदर बैठे हुए जीव भोग कर रहा है, लेकिन जो आत्मा है, आत्मा दृष्टा होकर देखती है तो वो यही सोचती है कि जो सुख मुझे मिल रहा है वो मैं ही भोग रही हूँ। तो इस प्रकार से कहा जा रहा है कि वो राज गद्दी पे बैठे हुए होंगे, इस कारण से आपको उस हंसी वाली आत्मा को जो हंस रहे हैं उसको जगाना है, और जगाने के बाद ही हम सब लोग घर की ओर जा सकते हैं। तो इस प्रकार का जो बीज है वो पहले से ही मिहिरराज जी के अंदर डाल दिया जाता है। मिहिरराज जी ये भी देखते हैं कि स्वयं देवचंद्र जी के अंदर वो कुरान का बीज भी है जो अभी वृक्ष के रूप नहीं ले पाया। तब धनी यही कहते हैं कि तुम्हारे अंदर से वो कुरान पक्ष का खुलासा भी होगा। तो इस प्रकार से धाम धनी स्वयं मिहिराज जी को अपनी आत्मा को एक मार्गदर्शन दे रहे हैं जिससे वो आगे के पथ की ओर चल सके और जो स्वयं उनके चरण कमल को पकड़ के अपने धाम तक आ सके। तो इस प्रकार मार्गदर्शन करते हुए आगे क्या कहते हैं,
खोजी बाई यवन को कही रही बाई वासना जात।
एक खोजी बाई है जो वहाँ पे आती है और उनके अंदर रई वासना की आत्मा है। मिहिरराज जी ये देखकर पूछ लेते हैं, एक जिज्ञासु है कि क्या यदि मुसलमान आते हैं और ये कौन है खोजी भाई, वो मुसलमान घराने से लगाव रखते हैं, अर्थात उस घराने से हैं। अब वो पूछते हैं कि क्या मुसलमान के अंदर भी उस परम धाम की आत्माएं हैं? तो धनी कहते हैं कि हाँ, उनके अंदर भी कुछ कुछ आत्माएं आए हुए हैं। आज हम भी ये देखें कि अपने जो जात है उसको ना देखकर, अपने जो वर्ण है उसको ना देखकर और अपने जो रंग है उसको ना देखकर यदि हम आगे बढ़ते हैं तब जाकर हम अपने आत्मा को ढूंढ सकते हैं। कहने का तात्पर्य यही है कि आज तक हम उस संकुचित विचारधाराओं में, में ग्रसित हैं कि हम ऐसे बताया जाता है कि हम कौन हैं, तो यहाँ पे कह दिया जाता है कि हम तो पंजाबी हैं, हम तो मराठी हैं, हम गुजराती हैं, हम नेपाली हैं। तो जब इस प्रकार की बातें होती है, ये तो एक मनुष्य के लिए ही है, लेकिन आज धर्म के नाम पर जो बटा हुआ है, यहाँ पे कहा जा रहा है कि मुसलमान का धर्म जो मानता है और उनके मानने वाले का जो अल्लाह है, वो अल्लाह का जो मानने वाले मोमिन है वो अलग है। जो Hindu शास्त्र में कल्कि अवतार आए हुए हैं, जिसको स्वयं बुद्ध निष्कलंक का अवतार कहते हैं, उनको मानने वाले ब्रह्म सृष्टि हैं और ब्रह्म सृष्टि और वो मोमिन अलग है। तो इस प्रकार से आज शब्द के खेल पे रचकर आज हम विभाजित हो चुके हैं। तो इस प्रकार से यहाँ पे स्पष्ट करके धामधनी क्या करते हैं, मिहिर जी को समझाते हैं। तब जाकर यहाँ पे कहते हैं कोई सब संशय रहे कहियो निर्वार। धामधनी यहाँ पे कह रहे हैं कि अब जो संशय मेरे अंदर है वो स्वयं धामधनी ने उसको समाप्त कर दिया है। अब कोई संशय ना रहा दिल के अंदर। वो यही कहते हैं कि जो दिल के अंदर जो संशय है वो सब वार के पार, इस प्रकार से ना इधर के संशय है ना उधर का संशय है, ना इस संसार के लिए संशय है ना उस परलोक के लिए संशय है। उन्होंने सब कुछ मिटा दिया। इस प्रकार से वो ज्ञान दिए और मिहिराज जी को अब आगे की ओर बढ़ाने के लिए और क्या करते हैं,
तो एक दिन आए घर में बड़ा भय करत स्नान।
तो यहाँ पे यही प्रसंग चल रहा है। गोवर्धन जी और स्वयं मिहिराज जी अब तारतम्य ज्ञान लेने के बाद उस रस पे मगन हो जाते हैं। परमधाम की उस ब्रह्म सृष्टि को और क्या चाहिए।
जो रस स्वयं धामधनी दे रहे हो वहाँ पे वो ब्रह्म सृष्टि आना निश्चित है। जहाँ पे फूल हो, फूल में रस हो और वहाँ पे मधुमक्खी ना हो तो वो अचंभित वाले विषय हो जाएगा। हो सकता है वो प्लास्टिक का फूल हो इसलिए मधुमक्खी ना आता, लेकिन यदि सच में वो फूल हो और उसमें सुगंध हो और रस हो तो वहाँ पे स्वयं मधुमक्खी आएंगे। उसी प्रकार से धामधनी वो परम रस है जो वहाँ पे स्वयं वाहिदत की रस को बाहर है। तो वाहिदत की रस को पीने के लिए भी स्वयं परमधाम से वो दोनों सखियाँ अब दिन रात वहीं पे रहते हैं। जब रहते हैं तो परिवार के जो भाई हैं श्यामल जी, अब वहाँ पे उस, वो कुछ कड़क बात कह देते हैं कि जब वो आ रहे होते हैं तो वो यही कहते हैं, तुम दोनों को तो कोई काम धंधा है नहीं, काम करना है तो मुझे ही करना पड़ता है, तुम लोग तो निठल्ले हो और जो तुम्हारे गुरु है और जो गांगजी भाई है उनको तो इस संसार से अर्थात इस जो देश है यहाँ से निकाल देना चाहिए। तो इस प्रकार के जब कठोर शब्द कहा जाता है तो स्वयं क्षत्रिय होने के कारण वो ठाकुर है और ठाकुरों के पास तलवार पहले रहता था। उस समय लड़ाई की स्थिति कभी भी हो सकती थी, अब लड़ाई की स्थिति वहाँ पे भाइयों के बीच होने वाला। वो तलवार निकालते हैं और अपने भाइयों के पीछे दौड़ते हैं। यहाँ पे ये क्यों हो रहा है? एक गुरु है जो स्वयं अपने शिष्य को कुछ समझाते हैं। आज यदि कोई गुरु को बदनाम करता है तो वो कौन है? वो स्वयं एक शिष्य करता है। लेकिन उस समय की बात है कि वो धनी श्री देवचंद्र जी के वो कौन है? स्वयं अभी ज्ञान ले रहे हैं, वो आत्माएं हैं, स्वयं धनी के प्रति समर्पित है। अब वो ज्ञान लेते हुए अपने गुरु के प्रति कुछ सुनना नहीं चाहते। स्वयं अपने ही परिवार का भाई है लेकिन फिर भी तलवार लेकर दौड़ रहे हैं। कहने का तात्पर्य ये नहीं कि आज आपको तलवार लेके दूसरे को मारने के लिए जाना है। कहने का तात्पर्य सिर्फ इतना है कि जो हृदय के अंदर जो अपने गुरु के प्रति श्रद्धा ना हो, जो यहाँ पे शत्रु बन के श्यामल जी बन के बैठे हुए हैं हृदय के अंदर, उसको तलवार से आप लोग मारो, उसको ध्यान की उस तलवार से मारो और तथा ज्ञान की तलवार से मारो, तब जाकर वहाँ श्रद्धा उत्पन्न होगी, तब जाकर सत्य का स्थापना होगा और तब जाकर स्वयं धाम धनी हृदय पे प्रवेश करें। तो इस प्रकार जब तलवार लेकर दोनों भाई दौड़ते हैं और श्यामल जी अपने प्राण बचाने के लिए भागते हैं, तब उनके माता जी धनबाई स्वयं उनको रोकती हैं। तब जाकर वो दोनों कुछ शांत होते हैं।
उनके जो शस्त्र हैं उनको रख देते हैं। जब उनके पिताजी केशव ठाकुर आते हैं तब उनको बताया जाता है कि आज ऐसा घटना हुआ है। तब वो ये सोचते हैं कि ये देवचंद्र जी के पास जा रहे हैं तो मुझे लगता है देवचंद्र जी किसके शिष्य हैं? वो कांजी भट्ट के ही शिष्य हैं जो चौदह साल तक उन्होंने भागवत सुनी। तो क्यों ना ये लोग भी अब उस कांजी भट्ट के सामने ही जाए और वो लोग भी भागवत का ज्ञान श्रवण करें, उससे तो हमें कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। तो इसीलिए वो यही प्रस्ताव रखते हैं। तो वहाँ पे क्या कहा जाता है?
जो पूछे ताको देत जवाब, तो हम हमेशा बैठे तीत।
तो अब धनी श्री धाम के वो दुल्हा है, एक खेल रच रहे हैं कि किस प्रकार से अपने सखियों को ये जाहिर भी करना है कि अपने सुंदर साथ को कि भागवत के ग्रंथ में किस प्रकार रहस्य छुपा हुआ है और उस रहस्य को जानने के बाद किस प्रकार से हम धनी से जुड़ सकते हैं। धनी से जुड़ने के लिए अब जो मिहिराज जी ने एक प्रस्ताव रखा कि ठीक है पिताजी, जो आप कह रहे हो वो मानने के लिए मैं तैयार हूँ, लेकिन यदि कांजी भट्ट जी स्वयं हमारे प्रश्न के उत्तर दे सके तो हम उनके शिष्य बनने के लिए तैयार हैं, वरना हम धनी श्री देवचंद्र जी के ही आगे सिर झुकाएंगे, वरना किसी के आगे सिर नहीं झुकाएंगे। तब जाकर यहाँ पे अब वो प्रश्न पूछ रहे हैं, क्या कह रहे हैं वो?
तत्व कहो कितने सही, कितने प्रलय अलोक।
तो वो यही पूछते हैं कि इस दुनिया पे कितने गुण हैं, कितने तत्व हैं, कितने लोक हैं, ये आप हमें बता दीजिए। तब कांजी भट्ट जी खुश होते हैं कि बालक हैं, पूछ रहे हैं, जिज्ञासा कर रहे हैं। तब वो भी उत्तर देने के लिए तैयार होते हैं और तैयार होके वो कहते हैं तीन गुण हैं, सत, रज और तम, इसके अलावा चौथा गुण कुछ भी नहीं है। वो यही कहते हैं कि पांच तत्व है, पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु और आकाश, और छठवां तत्व कुछ भी नहीं है। पौराणिक हिसाब से जो चौदह लोक भागवत में वर्णन है, चौदह लोक हैं, जो पृथ्वी है, भू, भुव, सोह, मह, जन, तप और सत्यम, और जो नीचे के लोक है वो सात लोक है जो पातल तक जाती है। तो ये चौदह लोक के अलावा और कोई भी पंद्रहवा लोक नहीं है। तब स्वयं मिहिराज जी उठते हैं और वो पूछते हैं कि आप ये बताने का प्रयास कीजिए कि जब महाप्रलय होगा, जब यहाँ पे कहा जाता है कि महाप्रलय की जब अवस्था आएगी तब वो ईश्वर कहाँ पे रहेंगे।
तब वो दंग रह जाते हैं कि इस बालक ने इस प्रकार का प्रश्न कहाँ से पूछ दिया। वो बहुत चक्कर खा जाते हैं। तब जाकर वो यही कहते हैं कि ये जवाब तो स्वयं ब्रह्मा जी भी नहीं दे सकते। प्रलय की बात यहाँ पे छूट गया था। प्रलय जो चार प्रकार का बताया जाता है, प्रलय नित्य प्रलय, नैमित्तिक प्रलय, प्राकृतिक प्रलय और महाप्रलय। पौराणिक हिसाबों से यदि देखा जाए तो नित्य प्रलय उसको कहते हैं जो प्रतिदिन हमारा नाश और विनाश हो रहा है। जिस प्रकार से आज जन्म और मृत्यु आज ही के दिन में और इसी क्षण में भी इस संसार में कई लोग मर रहे हैं, तो उसको नित्य प्रलय के रूप में लिया जाता है। उसी प्रकार से नैमित्तिक प्रलय है जो चौदह लोक के ब्रह्मांड को कहा जाता है, उसमें जो स्वर्ग तक आता है उसको नैमित्तिक प्रलय के रूप में लिया जाता है। जो महत्तत्वों तक जाता है उसको प्राकृतिक प्रलय के रूप में भी लिया जाता है, तथा ये भी कह दिया जाता है कि जो प्राकृतिक प्रकोप है जैसे बाढ़ है, उसको जिसके कारण से लोग मरते हैं और विनाश की स्थिति आती है तो उसको प्राकृतिक प्रलय कहते हैं। और अंतिम का जो प्रलय है वो है महाप्रलय, जिसमें जो व्यक्त प्रकृति है वो अव्यक्त अर्थात मूल में जाकर स्थापित हो जाता है। तो इस प्रकार से ये जो ब्रह्मांड दिखता है वो नाश होने के बाद मिहिरराज जी यही पूछ रहे हैं कि किस प्रकार से वो ईश्वर जो कहा जाता है कि पातल में शेष नारायण के ऊपर बैठे हुए हैं, वो किस प्रकार से इस संसार पे रहेंगे। तब जब उनके पास उत्तर नहीं होता और उनके केशव ठाकुर जो पिताजी हैं उनको भी ये पता चलता है कि धनी श्री देवचंद्र जी जो ज्ञान देते हैं इनसे कोई ऊंचा ही ज्ञान है। तब जाकर अब मिहिर राज जी को एक रास्ता खुलता है, तब जाकर वो धाम धनी से जुड़े रह सकते हैं। इस संसार में जो जिसको क्या कहा जाता है, एक भवसागर है। भवसागर और भागवत यही कहा जाता है कि या की एक कुंजी सुमिरन, ऐसे कहा गया है कि भाग और ये भवसागर है और जो भागवत है इसका एक ही कुंजी है और वो क्या है, ये दो एक, एक दो ये ताले खोल ना सके संसारी। जो संसार के लोग हैं वो इस दरवाजे को और इस ताले को खोल नहीं सकते। लेकिन धामधनी यही कहते हैं कि यदि इस संसार में ऐसा कोई संत मिले जो स्वयं धामधनी के लिए समर्पित हो तो मैं क्या करने के लिए तैयार हूँ, ये कुंजी देने के लिए तैयार हूँ और ये भागवत का जो रहस्य है वो खोलने के लिए तैयार हूँ। तब जाकर ये जागृत जो ज्ञान आया है वो ज्ञान देने के बाद मिहिर राज जी को भी ये ज्ञान पता है, इसीलिए वो आज ये प्रश्न कर पा रहे हैं और किसी के माध्यम से धनी से जुड़ पा रहे हैं। आगे क्या होता है?
बरस चौबिस मास दस ऊपर भए पाँच दिन।
तो यहाँ पे <clears throat> यही प्रसंग चल रहा है कि 24 बरस के जब मिहिरराज जी हो जाते हैं, तब जो साथ में थी, अर्थात गोवर्धन जी की जो आत्मा साथ में थी, अब वो धाम की तरफ मुड़ गई है। वो उनके साथ छोड़कर अब इस संसार को त्याग कर जा रहे हैं। आज दिन तक गोवर्धन जी के साथ वो खाते थे, वो गोवर्धन जी के साथ सोते थे और गोवर्धन जी के साथ ही धाम धनी के विषय में वार्तालाप करते थे। संसारिक एक रिश्ता भी है और अलौकिक रिश्ता भी है, आज वो टूट रहा है। संसार के लोग जब संसार के इस मायावी शरीर को त्यागने के बाद भी तो इतना रोते हैं, इतना तड़पते हैं, तो वो तो स्वयं आत्मा है परम धाम की, तो वो क्यों ना रोए और क्यों ना तड़पे। आज जब संसार के थोड़ा सा लगाव भी था वो टूट जाता है। अब वो स्वयं धाम धनी के प्रति किस प्रकार से न्यौछावर होना है और किस प्रकार से वैराग्य धारण करना है, वो यहाँ पे होता है। यहाँ पे आगे ये कहा जा रहा है, ये प्रसंग से पहले ये आया था कि जब मिहिरराज जी स्वयं धामधनी से मिलते हैं तो स्वयं उनके पास उसी समय पे धामधनी क्या देते हैं, वो जागृत बुद्धि का ज्ञान दे देते हैं। उसी समय पे उनके पास वो बुद्धि आ जाती है। बुद्धि कितने प्रकार के होती है? बुद्धि होती है तीन प्रकार की। वो बुद्धि क्या क्या है? वो बुद्धि है स्वप्निक बुद्धि, वो बुद्धि है जागृत बुद्धि, और वो तीसरा बुद्धि है नीच बुद्धि। एते दिन त्रैलोक में जो होती बुद्ध सुपन, सो बुद्ध जी बुद्ध जागृत ले प्रगटेपुरी नौतन। नौतनपुरी पे स्वयं धनी श्री देवचंद्र जी जागृत बुद्धि लेकर वहां पे पहुंचे हुए हैं। उनके पास देने के लिए जागृत बुद्धि है। धनी ने थोड़ा बहुत निज बुद्धि का ज्ञान उनको दिया हुआ है, लेकिन पूर्ण ज्ञान स्वयं पांचवें दिन की लीला में स्वयं मिहिरराज जी के तन से जब Prannath जी लीला करेंगे तब जाकर तारतम का तारतम ज्ञान देने के लिए वो निज बुद्धि का खेल खेला जाएगा। लेकिन आज के दिन पे जब नौतनपुरी पे है, वहाँ पे सिर्फ जागृत बुद्धि का ज्ञान आया हुआ है। तो जागृत बुद्धि का वही ज्ञान जो अक्षर ब्रह्म सत अंग का अंग है, वो जागृत बुद्धि का ज्ञान है। जो ज्ञान अक्षर ब्रह्म के पास है, वो ज्ञान क्या क्या है? वो ज्ञान है कि मैं कौन हूँ, मैं कहाँ से आया हूँ और मुझे जाना कहाँ पे है। वो ज्ञान अब मिहिरराज जी को है। आज जागृत बुद्धि का ज्ञान हमारे पास है या नहीं?
वो ज्ञान हमारे पास भी है, लेकिन हो सकता है वो निज बुद्धि आज हमारे पास ना हो। उस परम धाम के जो निस्वत है, जो प्रेम है, जहाँ पे उस पक्ष पक्ष में वो धामधनी क्रीड़ा करते हैं, वो बुद्धि आज निज बुद्धि के नाम से जाना जाता है। जो खिलवत, परिक्रमा, सागर और श्रृंगार में जो निहित ज्ञान है उसको निज बुद्धि का ज्ञान कहा जाता है। और वो धारण करते हुए हम धाम धनी को रिझा सकते हैं तथा चितवनी के माध्यम से हम उनका दर्शन कर सकते हैं। तीसरा जो सबसे छोटा बुद्धि है वो संसारिक बुद्धि है, जो हमने संसार के उत्पत्ति के समय में जाना था। संसार का उत्पत्ति कैसे हुआ था? जब सत्व, रज और तम जो तीन गुण है, जब विक्षोभ होता है तब जाकर महत की सृष्टि होती है। महत किसको कहते हैं? बुद्धि को कहते हैं। तो वही बुद्धि है जो हमारे अंदर आज संसारिक बुद्धि कहा जाता है। और वो संसारिक बुद्धि किस प्रकार से सोचता है वो हम सबको पता है। तो इस प्रकार आज हमारे पास जो तारतम्य ले चुके हैं उनके पास क्या है? संसारिक बुद्धि और जागृत बुद्धि। हो सकता है उनके पास निज बुद्धि ना हो, लेकिन संसार के पास आज सिर्फ एक बुद्धि है, वो भी संसारिक। फिर भी वो लोग तप करते हैं, वो लोग हम जो जागृत बुद्धि होने के बाद भी जितना समर्पण हमारे पास होना चाहिए वो समर्पण से ज्यादा वो जीव सृष्टि दिखाती है। तो इस प्रकार से आज जो जागृत बुद्धि मिलने के बाद जो मिहिरराज जी ने जिस प्रकार से यहाँ पे कांजी भट्ट जी से जो लीला करके दिखाया, और आज जिस प्रकार से 24 बरस होने के बाद जब गोवर्धन जी वो चले जाते हैं तब जाकर वो जागृत बुद्धि का खेल और प्रगाढ़ रूप से लीला करने वाली है, और वो वैराग्य की तरफ ले जाकर स्वयं धामधनी के तरफ वो मोड़ने वाली है। तो किस प्रकार से वो खेल होता है आगे बताएंगे।
तेरह वर्ष माया मैंने था ऊपर लौकिक बोझ।
तेरह वर्ष माया मैंने वो लौकिक बोझ किसके पास था? स्वयं मिहिरराज जी वहां पे मनुष्य तन धारण करके आए हो। आज के दिन पे भले हम उनको Prannath जी कह के पुकारते हैं, लेकिन वो भी इसी जो पांच तत्वों का शरीर है वही धारण करते थे। उनके अंदर भी जो मन अंतस्करण था उसी प्रकार का था, और वो भी उसी गृहस्थ परिवार से ही जुड़े हुए थे।
बीस साल के उम्र पे उनके शादी फूलबाई से हो जाती है। संसारिक एक बोझ भी है। तब जाकर तेरह वर्ष का, बारह साल की उम्र में उन्होंने ज्ञान वो ले चुके हैं। बारह साल की उम्र पे तारतम्य ज्ञान लेने के बाद भी पच्चीस साल तक गृहस्थ के काम में ही वो संलग्न होने के कारण उनको सिर्फ ये कह दिया जाता है कि आप उस माया पे फंसे रह गए। आज ये देखने में आता है कि जो एक सफ़ेद सा पर्दा है, उस सफ़ेद से पर्दे में यदि छोटा सा एक काला सा धब्बा भी लग जाता है तो लोग कहाँ पे देखते हैं? उस काले धब्बे में ही देखते हैं, ना कि वो जितना सफ़ेद है उसमें कोई नहीं देखता। उसी प्रकार से यदि काला पूर्णतया से हो और छोटा सा सफ़ेद हो तो वो सफ़ेद को देखेंगे। आज के सृष्टि पे लोग ज़्यादा काले हो गए हैं और थोड़ा सा सफ़ेद दिखाते हैं, लेकिन मिहिराज जी जिसके अंदर स्वयं धामधनी को लीला करना है, जिसका चादर पूर्णतया से सफ़ेद है, उनके अंदर छोटा सा एक तेरह वर्ष की बातें कहकर वो दाग दिखाने का प्रयास किया गया है। दाग भी इसीलिए दिखाया गया है कि हम सुंदर साथ कुछ सीख सके, कुछ प्रेरणा ले सके, तब जाकर यहाँ पे दाग कहा गया है, वरना वो दाग कुछ है नहीं, बस है तो एक सिखापन, तब जाकर यहाँ पे इस प्रकार कहा गया है। आगे बढ़ते हैं।
एक दिन श्री मेहराज को दिल उपज्यो एह विचार।
तब स्वयं मिहिराज जी हैं, अब लगभग पच्चीस साल के हो चुके हैं, एक नौजवान युवक हैं, वैराग्य धारण हो चुका है, अपने आप को स्वयं ब्रह्म सृष्टि वो मान चुके हैं। है ब्रह्म सृष्टि, मैं बिन मैं मरे नहीं, मैं को मारना मैं। जब तक मैं उस परम धाम का नहीं लेंगे, खुद को ब्रह्म सृष्टि नहीं कहेंगे, तब इस संसार का मैं को मारना नामुमकिन है। तो उस प्रकार से स्वयं मिहिराज जी को जब धनश्री देवचंद्र जी ये कह चुके हैं कि तुम इंद्रावती सखी हो, तुम उस परम धाम से आई हो, तो अब वो ये कह रहे हैं कि मुझे परम धाम क्यों नहीं दिखाई देता? यदि मैं परम धाम की ब्रह्म सृष्टि हूं तो मुझे वो अधिकार क्यों नहीं है जो स्वयं धनी श्री देवचंद्र जी के पास है? वो यही प्रश्न करते हैं कि वो धनी श्री देवचंद्र जी भी परम धाम से हैं और मैं भी परम धाम से हूं, तो वो अधिकार मेरे पास भी होना चाहिए। इस प्रकार जब वो मन पे द्वंद्व खेलता है तब वो यही विचार करते हैं कि हो सकता है आज दिन तक जो मैंने अवगुण नहीं देखा वो अवगुण के कारण मुझे वो पर्दा के कारण से धनी नहीं दिखाई दे रहे। तब वो अपने अवगुण को देखते हैं और क्या करते हैं?
नजरो जोहि आइया काढ़ दिया सब तब।
गुण और अवगुण के विषय में जो हम कह रहे हैं, धनी यहाँ पे मिहिराज जी स्वयं अपने अवगुण को देख रहे हैं। अवगुण उसको कहते हैं जिस अवगुण अर्थात जिस गुण से हमारा ह्रास हो, हमारे जो स्थिति है कहाँ पे जाना चाहिए। आंतरिक होते हुए जब हम परमधाम की ओर जाएंगे और उस चरण कमल को पकड़ेंगे तब वो स्थिति गहराई, वो गुण को हमें पकड़ना चाहिए। लेकिन जो अवगुण है जिससे संसार की ओर ले जाए, जो मोह माया और अहंकार की ओर ले जाए, उस अवगुण को हमें त्यागना चाहिए। उस अवगुण को अब स्वयं मिहिराज जी अपने अंदर देखते हैं, वो अवगुण को अब काटने के प्रयास करते हैं। वो ज्ञान धारण कर चुके हैं, उनको ये पता है कि युक्त आहार विहारस्य का वो सिद्धांत भी उनको पता है, लेकिन फिर भी अपने शरीर को वो क्या करते हैं, कष्ट देते हैं कि अब मैं इतना सा जो एक सिक्के का भारीपन है उतना वो आहार करने लगते हैं। वो जितने भी दोस्त सामने मिलते हैं उनसे अब मुंह मोड़ लेते हैं, क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि ये मोह का प्रतीक है और ये धामधनी से मुझे मिलने नहीं देंगे। तो इस प्रकार से जब वो सोचते हैं, अपने दोस्तों से भी नहीं मिलते, बातें करते हैं तो सिर्फ धामधनी के चर्चा, यदि धामधनी के सुनते हैं तो चर्चा का चर्चा भी वो कर लेते हैं। अपने सुंदर साथ को बैठाते हैं और चर्चा करते हैं, और जब भी धामधनी कुछ ज्ञान की चर्चा, ब्रज और रास की बातें करते हैं, जब भी हौज कोसर की बातें आती है तो उनके आंखों में आंसू आता है और वो रोने लगते हैं। तो इस प्रकार की जो स्थिति हो जाती है तब जाकर यहाँ पे एक लीला होती है।
तब बालबाई आय के कहिया आगे श्री देवचंद्र जी।
बालभाई जी ये तो कह रहे हैं कि अब देवचंद्र जी को कि गोवर्धन जी जिस प्रकार से इतने जल्दी कम उम्र पे जा चुके हैं, क्या आप मिहिराज जी को भी इसी प्रकार से भेजना चाहते हो? लेकिन इससे पहले भी एक चौपाई है जहां पे क्या कहा जा रहा है,
तब श्री धाम मुँह आगे फिर वल्या गिरद।
तब यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो कसनी उन्होंने किया था कि मैं परमधाम की आत्मा हूँ और मुझे उस परमधाम के स्वरूप का दर्शन होना चाहिए, तब जाकर यहाँ पे कहा जा रहा है कि वो धाम की आत्मा वहाँ पे उस समूह पे चली जाती है और स्वयं अपने परात्म का एक झलक पा लेते हैं। उम्र है 27 साल, इस प्रकार से स्वामी जी ने टीका में लिखा हुआ है।
यहाँ पे 27 साल की उम्र पे स्वयं मिहिराज जी, जिनके अंदर इंद्रावती सखी बेटी है, उनके ही तड़प के कारण वो परमधाम तक गए और अपने स्वरूप का एक झलक पाया। आज समाज में ये अंधविश्वास है कि धनी श्री देवचंद्र जी कि कौन थे, वो स्वयं श्यामा जी की आत्मा थे। तब तो उनको 40 बरस की उम्र पे धामधनी ने दर्शन दिया। स्वयं Prannath जी हैं साक्षात रूप पे, उनको भी 40 बरस की उम्र पे दर्शन होता है। तो हम तो कौन होते? हम तो, तो एक छोटे से जीव हैं, हम हो सकते हैं एक ब्रह्म सृष्टि हो, लेकिन हम कुछ नहीं करते, इसलिए हमें धामधनी का दर्शन अभी नहीं होगा, 40 बरस के बाद ही हम भी तप करेंगे। तो जब इस प्रकार का सोच हम करते हैं तो हम पुरुषार्थ करने में कुछ विलंब करते हैं, और विलंब करने के बाद जो माया रूपी अंधकार प्रवेश कर जाती है, वो अंधकार के द्वारा ही हम माया के अंदर बैठते हैं और धाम धनी से दूर होते हुए जाते हैं। लेकिन यहाँ पे इसीलिए ये कहा गया है कि 27 साल की उम्र हो, इसीलिए कहा गया कि 5 साल का ध्रुव का जैसा उम्र क्यों ना हो, यही कहा जाता है कि तुम्हारे पास तड़प कितना है। यदि प्यास जितना होगा पानी पीने की इच्छा भी उतना ही होगा। जितना प्यास होगा तुम उतना ही भागोगे और प्यास बढ़ता ही जाएगा। हो सकता है मर जाओगे, लेकिन प्यासा व्यक्ति कभी भी ढूंढने के लिए वो नहीं छोड़ेगा। वो कभी ना कभी किसी ना किसी स्थिति पे वो प्यासा व्यक्ति उस पानी को ग्रहण कर ही लेगा। उसी प्रकार से आज मिहिरराज जी स्वयं इंद्रावती सखी ने खुद का परातम का स्वरूप का एक झलक पाया। अब उनको फिर भी वो प्यासा नहीं बुझ रहा है। अब जाकर धामधनी से और कुछ कहने के लिए वो इच्छा करते हैं और आगे बढ़ते हुए कुछ कहते हैं।
यह वस्त हुक्म की सो होवे एक ही ठौर।
तब स्वयं मिहिराज जी यही कहते हैं कि आपको तो दर्शन होता ही है, लेकिन मुझे, मैं भी इंद्रावती सखी हूँ, मुझे दर्शन क्यों नहीं होता? तो स्वयं धनी श्री देवचंद्र जी यही कहते हैं, ये चौथा दिन का लीला चल रहा है। एक साक्षी दिया गया है कि कुरान पक्ष में कि कितने दिन का लीला होने वाला है। प्रथम दिन का लीला है ब्रज का, दूसरे दिन का लीला है रास का, तीसरा दिन रब में, बड़ा रब में होगा, अर्थात अरब के धरती में मोहम्मद साहेब जी के तन के द्वारा हुआ। चौथा दिन का लीला तो अब चल रहा है जो मैं कर रहा हूँ, अर्थात धनी श्री देवचंद्र जी कह रहे हैं। लेकिन तुझे ये लगता है कि तेरे अंदर भी स्वयं धामधनी चाहिए तो मुझे उठा ले।
मुझे समाप्त कर दे, मैं यहाँ से अपने स्थान से उठ जाऊंगा। कहने का तात्पर्य क्या है? क्या गादी से वो उठेंगे? क्या जो बैठे हुए स्थान है उससे वो उठेंगे? और जो स्थान है मिहिरराज जी आकर बैठने के बाद क्या उनको शक्ति मिलेगी? तो वो ये नहीं कह रहे हैं, वो स्थान का कोई महत्व तो नहीं कह रहे हैं, वो यही कह रहे हैं कि हृदय के अंदर जो बैठे हुए धाम धनी है वो किसके अंदर बैठे हुए हैं? वो श्यामा जी के अंदर, वो हृदय पे बैठे हुए हैं। तो वही स्थान छोड़ने के बाद, अर्थात ये लीला समाप्त होने के बाद पांचवें दिन का लीला तब प्रारंभ होगा और तब जाकर हे मिहिरराज तेरे स्वयं धाम के अंदर वो धनी प्रवेश करें। तो इस प्रकार से जब वो समझाते हैं तब जाकर उनको थोड़ा बहुत समझ में तो आता है, लेकिन एक तड़प होने के कारण फिर भी वो समझने वाले नहीं हैं। फिर भी वो ये कहने वाले हैं कि नहीं, मुझे दर्शन करना ही है। गादी की बात चल ही गई है। गादी क्या है? एक सत्ता स्वरूप है जिस पे हम एक प्रमुख व्यक्ति को चयन करते हैं और उस पे रखते हैं। क्या गादी का महत्व है या नहीं? हाँ, गादी का महत्व है, लेकिन वो गादी का महत्व इसीलिए है क्योंकि सब सुंदर साथ मिलके उस व्यक्ति का चयन किया है, उस सत्ता स्वरूप को माना गया है। जिस प्रकार प्रधानमंत्री चयन करने के लिए चुनाव होता है और वो चुनाव करने के बाद प्रधानमंत्री के कुर्सी ना होके प्रधानमंत्री के उस सत्ता को माना जाता है। तो उस सत्ता को तो मानना ही चाहिए, लेकिन प्रधानमंत्री यदि गलत डिसीजन लेता है तो उस प्रधानमंत्री को क्या किया जाता है? उसको उस सत्ता से बहिष्कार कर दिया जाता है और दूसरा प्रधानमंत्री लाया जाता है। उसी प्रकार से जो गादी है उसमें यदि कोई महाराज बैठते हैं तो उस गादी में जो कहा जा रहा है उनकी बात को सुनना चाहिए, उनकी बातों को मनन और चिंतन करना चाहिए। लेकिन यदि वो महाराज यदि गलत कहते हैं और वाणी के विरुद्ध बोलते हैं तब जाकर उन महाराज का भी हमें बहिष्कार करना चाहिए उस तारतम्य ज्ञान के बदौलत। तो उस प्रकार से यदि गादी का महत्व समझते हैं तब जाकर यहाँ पे उस गादी का बात नहीं हो रही, वो हृदय की बात है। तब जाकर मिहिरराज जी अब क्या लीला करते हैं वो बताते हैं।
तब गुजरात भेजिया एक बहाना लेके।
तब स्वयं जो बालवाई जी हैं वो यही कह रहे हैं कि जिस प्रकार से मिहिरराज जी वैराग्य ले रहे हैं, मुझे नहीं लगता कि वो थोड़े दिन के लिए भी अब जीवित रहेंगे। तो इसीलिए हे देवचंद्र जी, आप जैसे भी हो इनको थोड़ा सा माया का लगाव लगा दो, जैसे भी हो आप उस धाम के वैराग्य से थोड़ा सा दूर कर दो, जिसके कारण इनका तन बचा रह जाए।
लेकिन वो धाम की वो आत्मा है जो अपने तन को नहीं देखता, वो धाम की आत्मा है जो स्वयं उस तारतम्य ज्ञान को लेने के लिए तैयार है और अपने जीव को कभी वो जतन नहीं करेंगे, धामधनी कहते हैं। तो इस प्रकार से वो लक्षण दिखाते हुए वो तो चल रहे हैं, लेकिन पांचवें दिन का लीला तो होना ही है। इसलिए इस लीला को करने के लिए अब धनी श्री देवचंद्र जी वो कहते हैं कि वो अब गुजरात के ओर मिहिरराज जी को भेज देते हैं। गुजरात में अब अपने जो धर्मशास्त्र है, जहाँ पे सुंदर जैसे सखियां आने वाली हैं, जिस प्रकार से स्वयं धाम धनी इस दुनिया पे लीला करने वाले हैं, जिस प्रकार से जागनी का लीला का दौर चलने वाला है और किस प्रकार से इस ब्रह्मांड से जाने के बाद उस धाम पे हम खुशी और हंसी का खेल करेंगे, वो साक्षियाँ जो लिखा गया है अनेकों शास्त्र में, वो शास्त्रों को ढूंढ के लाओ, तब जाकर उनको उस गुजरात के क्षेत्र पे भेजा जाता है। तब जाकर उनके जो वैराग्य का जो स्थिति है वो कम होता है। अब जाकर वहाँ पे लीलाएं अनेकों प्रारंभ होते हैं। उनको खेता भाई के पास किस प्रकार से भेजा जाता है, खेता भाई में भी उस दुनिया पे जो अरब की धरती है किस प्रकार से वहाँ लीला होती है, किस प्रकार से वो वहाँ से छूटने के बाद आने के बाद धामधनी के विरह में तड़पते हैं, किस प्रकार का वाणी का अवतरण होता है, वो कल के दिन पे हम करेंगे। लेकिन आज के दिन पे हमने यही जाना कि किस प्रकार एक ब्रह्म सृष्टियों का लक्षण होना चाहिए, किस प्रकार हम अपने अधिकार को मांगना चाहिए, किस प्रकार हमें तारतम्य से जो जागृत बुद्धि मिला हुआ है उस बुद्धि के ऊपर चलते हुए धामधनी की ओर जाना चाहिए। तो इसलिए उस समय को ना देखते हुए कि हम पाँच साल के हैं, दस साल के हैं या पचास साल के हैं, वो समय को ना देखते हुए अब धामधनी की ओर जाना ही चाहिए और उस तरफ को आगे बढ़ाते हुए धामधनी को अपने हृदय पे बसाना चाहिए। यही हमने आज इस बीतक से थोड़ा बहुत कुछ सीखा है। तो यही वचन समाप्त करते हुए अब चौपाई दोहराएंगे।
श्री महामति कहे ए मोमिनो,
श्री महामति कहे मोमिनो,
सुनियो यह वितक।
सुनियो यह बीतक।
आगे फेर कहत हो जो आज्ञा है हक।